हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज आपको ये दिखाती हूँ, देखिए ये मेरा सेंसिविरिया का प्लांट है। इसमें इतनी ओवर वाटरिंग हो रखी है। देखिए इसमें इतने ऊपर से इतना इतना पानी इकट्ठा हुआ हुआ है और इसकी मिट्टी एकदम, देखिए मैंने आपको बताया था ना ओवर वाटरिंग में, ये देखिए अगर आपका कोई पौधे में ऐसे पानी रुकने लग जाए ना तो आपको ऐसे चेक करना है। देखिए अब मैं इस मिट्टी को दबा रही हूँ, देखिए कैसे पानी गिर रहा है। और दिखाती हूँ मैं आपको इसमें, जब मैं इस मिट्टी को प्रेस करती हूँ तो इसमें से पानी निकल रहा है और ना हल्की सी स्मेल आ रही है मिट्टी में। इसका मतलब है कि इसमें ओवर वाटरिंग हो रही है। अब ऐसा है तो फिर हमें क्या करना है, हमें चेक करना है। देखिए सारी मिट्टी मैंने इसकी निकाल दी। ऐसे मिट्टी को प्रेस कर रहे हैं ना, पानी टपक रहा है। शायद मैं आपको अच्छी तरह दिखा नहीं पाई, ऐसा लग रहा है जैसे मिट्टी गिर रही है, लेकिन पानी की बूंदें गिर रही थी, वो अच्छी तरह आया नहीं कैमरे में। पानी गिर रहा है इसमें। ये देखिए मेरे उंगलियों के बीच में से कैसे पानी गिर रहा है। और ये देखिए नीचे गिरा हुआ इतना पानी है इस मिट्टी में। तो अब इसको मेरे को क्या करना है, सबसे पहली चीज़ है कि चेक करूँगी कि ये क्यों है ऐसा रीज़न। इसका एक रीज़न देखिए, ये देखिए, ये ये मैंने क्या किया, कोई माइक्रोफाइबर क्लॉथ आता है ना, पट्टी वगैरह पहुँचने का, फर्नीचर पहुँचने का, वो माइक्रोफाइबर क्लॉथ है ना, तौलिए जैसा, वो डबल करके लगा दिया। वो इतना मोटा कपड़ा इसमें मैंने लगा दिया नीचे, तो ये कैसे इसमें रह सकता है। और दूसरी इसमें ये प्रोसेस नहीं किया मैंने इस गमले में जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ। सबसे नीचे देखिए ठीकरी रखी, उसके ऊपर ये कंकड़ रखने हैं, मोटी गिट्टी, जिसको ग्रेवल कहते हैं। ग्रेवल रख के ग्रेवल के ऊपर एक ग्रीन नेट का टुकड़ा रखना है, या फिर ये नेट मेरे पास बारीक बारीक प्लास्टिक की पड़ी है, ये रख के अब इसके ऊपर मिट्टी डालूँगी। और मिट्टी में मैंने एक हिस्सा मिट्टी ली है और उसमें एक ही हिस्सा जो राइस हस्क आता है वो लिया है, या फिर आप परलाइट ले सकते हैं, एक हिस्सा उसमें वर्मी कंपोस्ट, ताकि बहुत अच्छी सी वेल ड्रेनिंग सॉइल बने। और जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो नीचे ठीकरी है, उसके ऊपर ग्रेवल है, ग्रेवल के थ्रू आसानी से निकलता रहे। ये अगर मैं अभी नहीं देखती ना बरसातों में, ये आपको काम करना बहुत ज़रूरी है अपने पौधों के साथ, कि आपको देखना पड़ेगा कि किसी पानी, किसी गमले में कोई पानी तो नहीं रुक रहा है। रुक रहा है तो उसको चेक करना पड़ेगा, जैसे मैंने अपने इस पौधे को चेक किया। अगर मैं चेक नहीं करती तो धीरे धीरे इसकी पत्तियाँ पीली पड़ती जाती हैं और पौधा मर जाता है धीरे धीरे, क्योंकि उसकी मिट्टी में मैंने चेक किया कि बदबू आने लग गई थी। बदबू तभी आती है जब सड़ने लग जाती हैं जड़ें और मिट्टी में खड़ा हुआ पानी सड़ने लग जाता है। तो अब देखिए इसको मैं, इसकी मिट्टी मैंने चेंज कर दी, वो जो बिल्कुल गली हुई सी मतलब ख़राब मिट्टी हो गई थी उसको हटा के अब मैं इसको नई मिट्टी में इसको लगा रही हूँ। और मतलब जब भी आपका सिरेमिक पॉट का कोई पौधा या कोई दूसरा पौधा है, उसमें पानी खड़ा हो और आपको ऐसे लगे कि बहुत ज़्यादा दलदल जैसा पानी हो रहा है तो आप उसको निकाल के सारे पौधे को ज़रूर चेक करें। उसका हमेशा ड्रेनेज होल में कोई प्रॉब्लम होती है या आपकी मिट्टी में प्रॉब्लम होती है कि वो बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो जाती है, वो पानी नहीं नीचे जाने देती। तो हमारी मिट्टी वेल ड्रेनिंग, स्पेशली जब हम सेरेमिक में लगाते हैं तो वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए और नीचे उसमें ग्रेवल रखनी बहुत ज़रूरी होती है। अच्छा, ग्रेवल के ऊपर कपड़ा इसलिए रखा है कि वो मिट्टी अगर आपने खाली ग्रेवल रख दी और वो मिट्टी ग्रेवल के अंदर चली गई तो उसको भी पैक कर देगी। तो बस इस तरह से ये मैंने अपने पौधे को बचा लिया। अगर मैं ध्यान नहीं देती तो मेरा ये पौधा नहीं बचता। तो आपको भी अब बरसातों में ये ज़रूर करना है। हमारे यहाँ तो बारिश भी नहीं हो रही है, तो प्रे करें कि राजस्थान में भी बारिश हो जाए। और देखिए ये पौधा भी मेरा बच गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने पौधों को भी इस तरह से बचाइए और इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.